चलि हम देखते हैं अंतराष्टी राजनिती तो अंतराष्टी राजनिती में हम सबसे पहले देखेंगे उसकी परिचाय इंट्रोडक्शन फिर देखेंगे हम डेफिनिशन परिभाशा तो देखें इंट्रोडक्शन आप हमेशा अंतराष्टी राजनिती में अंतर तो आप के लिए समस्य हो सकता है, आप कुछ नहीं कर सकते हैं, तो यह जानना भी जरूरी हो जाता है, तो देखिए अंतराश्टी राजनिती होता क्या है, साधरार सब्दों में बात करें तो एक देश के अंतर क्या होता है राजनिती, एक देश के अंदर बहुत सारे होता है जैसे भारत की बात करें तो भारत में बहुंत सारgi political party है जैसे BJP है Congress ہے ऑजी party है तो चिनाओं क होता है क्यों हर party power पान चाहता है शेहीर जनीटी कहते है और इसे अंतरराष्टी स्था पर ले जाएं international लेवर तो यार यह सम्क्राष्टी राजनीती होगा जैसे यह हमारा भारत है भारत कम्माय पैमान लो इसमें पॉलिटिकल पार्टी काम कर रहे हैं माम ले पॉलिटिकल पार्टी है मैंने उधारण के लिए भारत को लिए अब किसी भी देश को उधारण के लिए ले सकतो तो जैसे भारत है इसमें जीतना भी competition होता है जो भी competition होता है वह अंधरूनी होता है यानि political party करवाती है ठीक है और क्यों करवाती है तो पावर के लिए ठीक है तो इस संघर्षों को हम international level पर ले जाए तो क्या होता है जैसे मानलो बहुत सारे देश होते हैं अमेरिका, चीन, गुडान, स्रीलंका, पाकिस्तान, आधी बहुत सारे देश हैं ठीक है जब देश आपस में पावर को हासिल करने के लिए संघर्ष करते हैं तुसे हम अंतराश्टी राजनेती कहते हैं आपने देखा होगा अमेरिका और चीन के बीच संघर्ष चलते रहता है तो क्यों करते हैं क्योंकि दोनों अपने आपको उच्छा उठाने की कोशिस करते रहते हैं ठीक है नए नए टेक्नोलोजिक से बम बना रहा है परमारो बम बना रहा है अमेरिका नहीं नहीं मसीने तरह तरह के हत्यारें आधी बनाते रहते हैं क्यों करते हैं परमारो परना हैं। हम तुमसे ज्यादा है। आज देखें तो अमेरिका सबसे सक्ति शाली देश है। उनके पास बहुत सारे ने ने तक हीनेंटी मशीनें। बहुत सारे हठ्यार टेकेनोलोजी है। कहने का मतलब यह है कि अंद्रूमी तौर पर अंद्रूमी चीज को हासिल करने के लिए संघर्ष करते हैं और जब यह दो देशों के बीच पहुंच जाता है और जब दो देश संघर्ष करने लगते हैं तो यह हमारा अंतराश्टिय पोलिटिक हो जाता है ठीक है हमेशा बताना चाहूंगा कि दो देश आपास में पावर को हासिल करने के लिए हमेशा लड़ाई करे यह जग भी नहीं है अंतराश्टिय पॉलिटिकल एक ऐसा मंज भी देता है जहांपर दो देश का जगड़ा हो जाता है तो किसी टोपिक को लेकर जहड़ा हो जाता है तो यूएनों अंतराश्टिय संगठन के दो संगठन है जो ऐसा मंज देता है जो अपनी समस्याओं को हम बैट कर शुर्जा सकते हैं तो यह जरूरी नहीं है कि हम ऐसा लड़ाई होते हो देश के भी अच्छे रिलेशन भी बना सकते हैं ठीक है ठीक है लो इसका मीनिंग आपको अच्छे समझ आ गया होगा ठीक है जरूरी यह होता है कि अब जिस भी टोपिक को पढ़ रहे हो उसको कॉंसेप्ट क्लियर होता है तो आप आगे चीज अच्छे समझ पाते हो ठीक है चली हम आगे बढ़ते हैं आप देखते हैं परिभाशा ठीक है परिभाशा देखते हैं चाल्स स्लाइजर के नुसार अंतर राश्टी राजनीती में विभीन राजियों अंतर राश्टी संस्थान तथा अधिन जनता के संपूर संघर्ष संबंध समाविष्ट होते हैं की परिवासा है दुनों और चली मिलते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए जैएं